तो इस गुरुत्वीय त्वरण के मान को प्रभावित करने वाले कारकों को समझने के बाद इस पर आधारित कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बनाते हैं।
पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार 81 न्यूटन है। यदि उसे पृथ्वी की सतह से पृथ्वी की त्रिज्या की आधी के बराबर ऊंचाई पर ले जाया जाए तो उसका भार कितना होगा? सूत्र अनुसार g डैश अपॉन जी बराबर r upon r plus h का होल स्क्वायर होता है। यहाँ पर h बराबर r अपॉन टू है। यह मान समीकरण में रखने पर हमें मिलेगा g dash upon g equal to r upon r plus r by two का स्क्वायर। अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में r कॉमन लेने पर हमें मिलेगा r अपॉन r ब्रैकेट के अंदर one upon one plus one by two का होल स्क्वायर, और यदि इसे सॉल्व करते हैं तो हमें मिलेगा टू बाई थ्री का होल स्क्वायर यानी कि फोर बाई नाइन। यदि पृथ्वी की सतह पर वस्तु का भार W है तथा r बाई टू ऊंचाई पर वस्तु का भार W डैश हो तो उस कंडीशन में W dash upon W equal to होगा mg dash upon mg यानी कि g डैश अपॉन g यानी कि फोर अपॉन नाइन। तो हम लिख सकते हैं W डैश बराबर four upon nine into eighty one, क्योंकि वस्तु का भार 81 न्यूटन दिया गया है, तो W डैश बराबर हो जाएगा 36 न्यूटन। अगला प्रश्न, पृथ्वी की सतह से 8 किलोमीटर की गहराई पर G का मान क्या होगा? पृथ्वी की त्रिज्या 6400 किलोमीटर तथा पृथ्वी की सतह पर G का मान 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड है। दिया गया है h बराबर 8 किलोमीटर और r बराबर 6400 किलोमीटर और g का मान 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। अब सूत्र अनुसार g dash equal to g bracket के अंदर one minus h upon r। यह मान इस सूत्र में हम सारे मान को लिख देते हैं। तो जगह 9.8 ब्रैकेट के अंदर 1 माइनस एट अपॉन सिक्सटी फोर हंड्रेड और इन सबको सॉल्व करते हैं हम तो हमें मिलेगा 9.79 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। भूमध्य रेखा पर g का मान ज्ञात कीजिए। ध्रुव पर इसका मान 9.81 मीटर प्रति वर्ग सेकंड हो और दिया गया है r बराबर यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या बराबर 6.4 point four into ten to power six metre. इस प्रश्न में क्या क्या दिया गया पहले हम वो लिखते हैं। जी पी यानी कि ध्रुवों पर गुरुत्वीय त्वरण का मान 9.81 मीटर प्रति वर्ग सेकंड, पृथ्वी की त्रिज्या r बराबर 6.4 point four into ten to the power six metre. अब हम जानते हैं कोणीय वेग बराबर होता है टू पाई अपॉन टी, जहां t परिक्रमण काल कहलाता है।
हम जानते हैं पृथ्वी को अपने अक्ष पर एक चक्कर लगाने में यानी कि घूर्णी गति करने में 24 घंटे लगते हैं, तो T बराबर हो जाएगा 24 घंटे। 24 घंटे को हम अब हम सेकंड में चेंज करेंगे। एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड, तो हम लिखेंगे 24 इंटू साठ इंटू साठ। अब यह मान इस सूत्र पर रख देते हैं हम। पाई का मान 3.14 लेंगे तो ये जगह two into three point one four upon twenty four into sixty into sixty radian प्रति सेकंड। अब सूत्र है जी ई बराबर G P minus omega square R, जहां जी ई भूमध्य रेखा यानी कि इक्वेटर पर गुरुत्वीय त्वरण का मान है और जी पी ध्रुव पर गुरुत्वीय त्वरण का मान है। अब सारे मान इस सूत्र पर रखते हैं तो हमें मिलेगा 9.81 minus two into three point one four upon twenty four into sixty into sixty का whole square into six point four into ten to the power six, और इसे हल करेंगे हम तो हमें मिलेगा 9.81 minus five point two eight into ten to the power minus nine into six point four into ten to the power six और 9.81 minus thirty three point seven nine into ten to the power minus three, और लिख सकते हैं 9.81 माइनस zero point zero three three seven nine. इसे हल करेंगे तो हमें मिलेगा 9.776 मीटर प्रति वर्ग सेकंड।
बच्चों, इस गुरुत्वाकर्षण बल के सूत्र से हम देखें तो यह बल का मान दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। इसका मतलब जैसे जैसे दूरी को बढ़ाते जाते हैं दो पिंडों के बीच में, तो उनके बीच में लगने वाला आकर्षण बल का मान भी धीरे-धीरे कम होने लगता है। बच्चों, इसका अनुभव हमने चुंबक के साथ भी किया है। यदि हम एक चुंबक का आकर्षण देखें लौह पदार्थों के लिए तो एक निश्चित दूरी तक ही रहता है। यदि लौह पदार्थ उसके पास रखे हों तो आकर्षण अधिक होता है। जैसे जैसे लौह पदार्थ बहुत दूर चले जाते हैं तो उसके आकर्षण क्षमता कम हो जाती है। ऐसे ही हमने आवेशों के लिए भी देखा है। हम जानते हैं कि दो समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। चाहे वो आकर्षण बल हो या प्रतिकर्षण बल, इन दोनों आवेशों के बीच में भी दूरी पर निर्भर करता है। जैसे जैसे हम दूर जाते जाते हैं इस बल का मान क्षीण होने लगता है। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल का मान दूरी के साथ-साथ व्युत्क्रमानुपाती है, मतलब दूरी अधिक होने से ये गुरुत्वाकर्षण बल का मान धीरे-धीरे कम होने लगता है। और यदि हम बहुत दूर चले जाएं तो ये गुरुत्वाकर्षण बल किसी पिंड के लिए वो मान सकते हैं कि शून्य हो जाता है। या यूं कहें कि एक निश्चित एरिया तक ही किसी पिंड का गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है और यह एरिया उस पिंड का गुरुत्वीय क्षेत्र कहलाता है।
या यूँ कह सकते हैं हम, किसी पिंड का गुरुत्वीय क्षेत्र वह क्षेत्र होता है जहाँ तक किसी अन्य पिंड के द्वारा उसके आकर्षण बल को अनुभव किया जा सकता है। अब यह पिंड किसी भी अन्य पिंड को कितनी क्षमता से अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, उसे हम उस गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। मान लीजिए यहाँ पर एक पिंड है और इस पिंड का अपने गुरुत्वीय क्षेत्र होगा और इसी क्षेत्र के अंदर ही कोई अन्य पिंड इसके आकर्षण बल को अनुभव कर सकता है। हम देखते हैं कि जब पिंड बहुत दूर में होगा तो इस पिंड के द्वारा इस पर आकर्षण बल कार्य नहीं करेगा, लेकिन जैसे जैसे इसके क्षेत्र में लाया जाएगा तो इस पर लगने वाला आकर्षण बल का मान बढ़ते जाएगा। पास रहेगा तो आकर्षण बल अधिक होगा, दूर रहेगा तो आकर्षण बल का मान कम होगा। अब इस गुरुत्वीय क्षेत्र में हम देख रहे हैं कि अलग-अलग बिंदुओं पर आकर्षण बल का मान अलग-अलग है, क्योंकि आकर्षण बल का मान तो दूरी पर निर्भर कर रहा है। तो दूरी के अनुसार हम देख रहे हैं कि अलग-अलग बिंदुओं पर आकर्षण बल का मान भी अलग-अलग होगा। तो इसी प्रकार हम देखें कि ये कितनी क्षमता से, कितने बल से इस पिंड को आकर्षित कर रहा है, वह मान भी डिफरेंट होगा और इसे ही हम कहते हैं गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता। और यदि हम गणितीय रूप में देखें तो किसी भी पिंड की गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता किसी बिंदु पर, किसी एकांक द्रव्यमान पर लगने, किसी एकांक द्रव्यमान के पिंड पर लगने वाले आकर्षण बल का मान होती है। यहाँ पर बच्चों मैंने एक शब्द यूज़ किया, एकांक द्रव्यमान का पिंड। एक्चुअली जब हम किसी पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं, उसके मान को कैलकुलेट कर रहे हैं, तो हम एक ऐसा पिंड ले रहे हैं जिस पर हम प्रयोग कर रहे हैं। जैसे कि इस स्थिति में इस पिंड का हमने गुरुत्वीय क्षेत्र लिया है और ये गुरुत्वीय क्षेत्र कितने दूर तक है, कितना प्रबल है, इसको ज्ञात करने के लिए हमने इस पिंड का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर अगर हम अलग-अलग द्रव्यमान का पिंड लेंगे तो हमारे कैलकुलेशंस डिफरेंट हो जाएंगे और हमें आगे व्यंजक ज्ञात करने के लिए प्रॉब्लम जाएगी, हम सिंप्लीफाई नहीं कर पाएंगे। इसलिए जब भी हम परीक्षण द्रव्यमान लेते हैं, मतलब ऐसा द्रव्यमान जिसके आधार पर हम परीक्षण कर रहे हैं किसी द्रव्यमान के गुरुत्वीय क्षेत्र का, तो वह पिंड सदैव ही एकांक द्रव्यमान का होना चाहिए। तो जब भी मैं परीक्षण द्रव्यमान भी कहूँ तो ये अंडरस्टूड होगा कि उस द्रव्यमान का मान इकाई होगा, यानी कि वो इकाई द्रव्यमान का पिंड होगा। तो यहाँ पर भी हमने एक इकाई द्रव्यमान का पिंड लिया है और इस पर कितना बल कार्य कर रहा है वही इस पिंड की गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता कहलाएगी। और गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता को हम अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के इस कैपिटल लेटर I से दर्शाते हैं। तो सूत्र अनुसार आई बराबर होता है F upon M।
जहाँ पर ये जो स्मॉल एम है वो परीक्षण द्रव्यमान है, मतलब जिसको हम टेस्ट करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो I बराबर होता है F upon M और ये गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि है, क्योंकि जब हम बल की बात करते हैं तो बल एक सदिश राशि है और ये गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता बल पर निर्भर कर रही है, बल से संबंधित है। तो जब बल एक सदिश राशि है तो गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता भी एक सदिश राशि होगी और इसकी दिशा हमेशा इस पिंड की ओर होगी जिस पिंड का गुरुत्वीय क्षेत्र आपने लिया है, क्योंकि यह पिंड हमेशा किसी भी अन्य पिंड पर आकर्षण बल लगाएगा और आकर्षण बल हमेशा इस पिंड के केंद्र की ओर ही होगा, तो गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता भी इस पिंड के केंद्र की ओर ही होगी। अब इसका एसआई मात्रक देखते हैं। बल का एसआई मात्रक होता है न्यूटन और द्रव्यमान का केजी। तो गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक होता है न्यूटन प्रति केजी। अब इसका विमीय सूत्र देखेंगे। बल का विमीय सूत्र M L T minus two और द्रव्यमान का एम। यहाँ से एम और एम कैंसिल हो जाएंगे तो गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता का विमीय सूत्र होगा M zero L T minus two. बच्चों, यहाँ पर हमने देखा कि गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता में कहीं पर भी इस पिंड के द्रव्यमान के बारे में कोई जिक्र नहीं है। ये जो सूत्र है ये परीक्षण द्रव्यमान पर आधारित सूत्र है, मतलब ऐसा द्रव्यमान जिसको हमने टेस्ट करने के लिए लाया था। यदि इसी सूत्र को हम इस पिंड के द्रव्यमान के आधार पर लिखना चाहें, जिस पिंड का गुरुत्वीय क्षेत्र हमने लिया है, तो इस पिंड, इस फॉर्मूले को हम चेंज करके लिख सकते हैं। मान लीजिए हमने ये पिंड का द्रव्यमान कैपिटल एम से दर्शाया है और जिस पिंड को हम परीक्षण करने के लिए ला रहे हैं, टेस्ट करने के लिए ला रहे हैं, उसे स्मॉल एम से दर्शाया है। अब इन दोनों के बीच में आकर्षण बल कार्य करेगा, तो न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार इन दोनों पिंडों के बीच में लगने वाला बल F बराबर होगा G M M upon R square. मान लीजिए इन दोनों पिंडों के केंद्र की दूरी R है। अब यहाँ से हम देखें तो F upon M हम लिख सकते हैं G M upon R square और F upon M अभी हमने देखा था ये गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र है, इसे हम I से दर्शाते हैं। तो हम लिख सकते हैं I बराबर G M upon R square. अब यहाँ पे ये जो सूत्र दिख रहा है इसमें जो कैपिटल M है ये उस पिंड का द्रव्यमान है जिसका गुरुत्वीय क्षेत्र हमने लिया है और यहाँ पर R इन दोनों पिंडों के बीच की दूरी है। तो इससे भी यह स्पष्ट है कि गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता भी दोनों पिंडों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। इसका मतलब जैसे जैसे ये परीक्षण द्रव्यमान इस पिंड से दूर होते जाएगा उस पर लगने वाली गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता का मान घटने लगेगा। और जैसे ही ये गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर हो जाता है तो हम यूँ कह सकते हैं कि इस परीक्षण द्रव्यमान पर गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो जाएगी। अब मान लीजिए हम पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहते हैं, तो ये पिंड हमने जो लिया है इसे हम पृथ्वी मान लेते हैं और पृथ्वी से मान लीजिए आर दूरी पर ये पिंड स्थित है। ये जो आर दूरी होती है बच्चों, ये दोनों पिंडों के केंद्र से ली जाती है, क्योंकि हम जानते हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल जो है उसकी विशेषता होती है कि वो दोनों पिंडों के केंद्र को जोड़ने वाली रेखा पर कार्य करता है, क्योंकि ये केंद्रीय बल है। और हम गुरुत्वीय त्वरण के सूत्र से जानते हैं G बराबर होता है G M upon R square. और यदि हम पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहें तो ये जो पिंड हमने कंसिडर किया है उसे हम पृथ्वी मान लेते हैं। और मान लीजिए पृथ्वी की सतह से कुछ ऊंचाई पर ये पिंड रखा हुआ है, लेकिन पृथ्वी की त्रिज्या बहुत बड़ी है, तो ये जो पिंड की सतह से दूरी होगी वो हमेशा पृथ्वी की त्रिज्या की तुलना में नगण्य ही होगी। तो हम उस कंडीशन में यहाँ पर ये जो दूरी है आर, उसके जगह कैपिटल आर लिख सकते हैं और हम पृथ्वी की गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता इस कंडीशन में लिखें तो ये होगा आई बराबर G M upon R square. यहाँ पर हम कैपिटल आर लिखेंगे क्योंकि अब इन दोनों के बीच की दूरी लगभग पृथ्वी की त्रिज्या के बराबर है। पर ये जो सूत्र है, अभी हमने ज्ञात किया कि पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का सूत्र है, जिसे हम डी से दर्शाते हैं और हम लिखते हैं G equal to G M upon R square. इसका मतलब I बराबर जी है और यूं कह सकते हैं कि पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर किसी बिंदु पर गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता उस बिंदु पर गुरुत्वीय त्वरण के मान के बराबर होती है। और इस प्रकार यदि हम पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता देखें तो वो पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण के मान के बराबर ही होगी, यानी कि 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड ही होगी। अब बच्चों, हम गुरुत्वाकर्षण से जुड़ा हुआ एक अगला कॉन्सेप्ट के बारे में चर्चा करते हैं जिसे हम गुरुत्वीय विभव कहते हैं। बच्चों, मान लीजिए एक पिंड है जिसका द्रव्यमान हमने m लिया है। अब इस पिंड का अपना एक गुरुत्वीय क्षेत्र होगा और इसी गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर ही इस पिंड का आकर्षण बल कोई अन्य पिंड महसूस कर सकेगा, अनुभव कर पाएगा। अब मान लीजिए अनंत पर कहीं बहुत दूर पर एक अगला पिंड रखा हो, क्या ये पिंड इसके गुरुत्वीय क्षेत्र का अनुभव कर पाएगा? नहीं।
अब उस पिंड को हमको इसके पास लाना है तो उस पिंड पर कार्य करना पड़ेगा हमें, क्योंकि हम उस पिंड को लेकर आ रहे हैं, मतलब कार्य किया जा रहा है। लेकिन जैसे ही इस पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र को एंटर करेगा, वहाँ पर अपने आप ही गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो पिंड इस पिंड की ओर अपने आप ही खींचा चला आएगा। मतलब अब यहाँ पर इस पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र के कारण कार्य हो रहा है, या यूँ कह सकते हैं इस पिंड के कारण जो गुरुत्वाकर्षण बल उत्पन्न हो रहा है उसके कारण कार्य हो रहा है। और इस पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र में इस दूसरे पिंड को लाने में इस गुरुत्वीय क्षेत्र के द्वारा ही कार्य किया जा रहा है, और यूँ कह सकते हैं कि इस पिंड के आकर्षण बल के द्वारा ही कार्य किया जा रहा है, और यह किया गया कार्य ही विभव कहलाता है। और इस विभव का मान इस गुरुत्वीय क्षेत्र के अलग-अलग बिंदु पर अलग-अलग होगा। इसलिए जब हम विभव को परिभाषित करते हैं तो ये किसी पर्टिकुलर बिंदु के लिए परिभाषित करते हैं। और जो, अ, पिंड हम अनंत से लेकर आ रहे हैं उस पिंड का द्रव्यमान हम सदैव ही इकाई लेते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि जिस पिंड को परीक्षण करने के लिए लाया जाता है उस पिंड का द्रव्यमान हमेशा इकाई लेते हैं, ताकि हमें आगे कैलकुलेशंस करने में या फिर डेरिवेशंस बनाने में आसानी हो। तो किसी भी, अ, पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर किसी बिंदु का विभव उस बिंदु तक किसी एकांक द्रव्यमान के पिंड को लाने में किए जाने वाले कार्य के बराबर होता है, और इस प्रकार हम विभव बराबर लिखते हैं कार्य अपॉन द्रव्यमान, यानी V बराबर W upon M। और यह सदैव ही ऋणात्मक राशि होती है, क्योंकि यहाँ पर कार्य आकर्षण बल के द्वारा किया जा रहा है, और बल द्वारा किए गए कार्य को यदि हम चिन्ह परिपाटी इस्तेमाल करें तो ऋणात्मक लिखते हैं, इसलिए हम लिखते हैं V बराबर माइनस W upon M। अब इसका एसआई मात्रक देखते हैं। कार्य का एसआई मात्रक होता है जूल और द्रव्यमान का एसआई मात्रक केजी। अब इसका विमीय सूत्र देखते हैं। विमीय सूत्र कार्य का होता है M L square T minus two, और जबकि द्रव्यमान का विमीय सूत्र होता है एम। यहाँ से एम और एम कैंसिल हो जाएंगे तो हमें मिलेगा M zero L square T minus two. अब बच्चों हम बार बार बात कर रहे हैं कि लाने में किया गया कार्य, और हम एक दिशा की भी बात कर रहे हैं कि ये पिंड अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, यानी बल के द्वारा किया गया कार्य है। अब इस आधार पर मुझे ये बताइए कि विद्युत विभव कौन सी राशि है, सदिश या अदिश?
जनरली बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। हम सोचते हैं यहाँ आकर्षण बल के द्वारा कार्य हो रहा है, मतलब आकर्षण हो रहा है, तो हम वहाँ पर दिशा इमेजिन करने लग जाते हैं और हम जनरली विद्युत विभव को एक सदिश राशि लिख देते हैं। लेकिन विद्युत विभव कार्य के बराबर है और कार्य कैसी राशि है? अदिश। इसलिए विद्युत विभव भी एक अदिश राशि है। बच्चों, जो हमने विभव का फॉर्मूला यहाँ पर देखा, इस फॉर्मूले में ये जो m है ये तो परीक्षण द्रव्यमान है, मतलब जिसको हम लोग टेस्ट करने ला रहे थे। इस पिंड के बारे में कहीं भी उल्लेख नहीं है, जिसके गुरुत्वीय क्षेत्र के कारण ही हम यहाँ पर विभव निकाल रहे थे। तो इस फॉर्मूले को यदि हम इस पिंड के आधार पर लिखना चाहें तो उसकी भी व्युत्पत्ति कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर एक पिंड लेते हैं जिसका द्रव्यमान m है और इसका केंद्र बिंदु हम O ले लेते हैं। अब मान लीजिए इसके गुरुत्वीय क्षेत्र में हमें किसी बिंदु P पर इस पिंड का गुरुत्वीय विभव ज्ञात करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम इमेजिन करेंगे कि हम एक द्रव्यमान ले रहे हैं जिसे हम अनंत से लेकर आएंगे और उसमें हमको कितना कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि परिभाषा तो यही कहती है कि किसी भी पिंड को अनंत से जब लेकर आओगे किसी पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र में, तो जिस बिंदु तक लाओगे उस बिंदु तक लाने में जितना भी कार्य इस गुरुत्वीय बल के द्वारा हो रहा है वह उस बिंदु का गुरुत्वीय विभव कहलाता है। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट अनंत से लेकर इस P बिंदु में नहीं लाएंगे, हम पहले एक छोटे से जगह पर उसका विस्थापन देखेंगे और देखेंगे कि वहाँ पर कितना कार्य करना पड़ रहा है। फिर हमारे पास कई मैथमेटिकल टूल्स हैं जैसे कि समाकलन और अवकलन, तो यहाँ पर हम समाकलन का उपयोग करेंगे और पहले छोटे से हिस्से के लिए ज्ञात करेंगे, उसके बाद समाकलन करके हम अनंत से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आ, एक द्रव्यमान लिया है जो मान लीजिए अनंत पे रखा हो और हमको P बिंदु पर विभव ज्ञात करना है, मतलब हमको उस द्रव्यमान को अनंत से लेकर P बिंदु तक लाना है। तो सबसे पहले हम इमेजिन कर लेते हैं कि ये m द्रव्यमान का पिंड A बिंदु पर रखा है और ये A बिंदु इस बिंदु से यानी कि इस पिंड के O बिंदु से x दूरी पर स्थित है। अब पहले हम देखते हैं कि A से लेकर B तक इसको लाने में कितना कार्य किया जा रहा है। ये पूरा A बिंदु भी इस पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर ही है। तो हम देख रहे हैं कि इस गुरुत्वीय क्षेत्र के अंदर A से लेकर B बिंदु तक लाने में कितना कार्य करना पड़ रहा है। तो हम जानते हैं न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार F होगा G M M upon X square, क्योंकि इन दोनों के बीच की दूरी x है। अब ये जो हमने परीक्षण पिंड लिया था इसका द्रव्यमान तो इकाई है, तो हम लिखेंगे G M upon X square.
अब हम इस पिंड को A से लेकर B तक ला रहे हैं और A से लेकर B तक की दूरी मान लीजिए dx है। तो पहले हम देखते हैं कि A से लेकर B बिंदु तक लाने में कितना कार्य करना पड़ता है। मान लीजिए विस्थापन हमने थोड़ा सा ही लिया है, dx लिया है, अल्प विस्थापन लिया है, तो ये कार्य भी अल्प लेंगे। हम जानते हैं कार्य का फॉर्मूला होता है बल इंटू विस्थापन, तो हम लिखेंगे dW बराबर F into D x. अब इस बल का मान लिख देते हैं, यह है G M upon X square और विस्थापन है dx। अब यदि हम इस द्रव्यमान को अनंत से लेकर P बिंदु तक लाते और मान लीजिए कि P बिंदु इस O बिंदु से R दूरी पर स्थित है, यानी कि इस पिंड के केंद्र से ये R दूरी पर स्थित है, तो अब हम यहाँ पर हेल्प लेंगे समाकलन की। समाकलन को अप्लाई करेंगे, हम यहाँ पर दूरी लेंगे अनंत से लेकर R। अभी हमने A से लेकर B बिंदु तक लाने में कार्य का सूत्र ज्ञात किया। अब जब कुल कार्य निकालेंगे, मतलब अनंत से लेकर P बिंदु तक कार्य निकालेंगे, तो बस यहाँ पर समाकलन लगा देते हैं और समाकलन की लिमिट लिखेंगे। तो हम लिखेंगे W बराबर समाकलन, लिमिट लगाएंगे अनंत से लेकर R। बच्चों आप समझ गए होंगे हम यहाँ पर क्यों समाकलन का उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि ये दूरी बहुत अधिक है और जब बहुत अधिक दूरी के लिए और जो दूरी हमको ज्ञात ना हो, हम अनंत की बात कर रहे हैं, तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, समाकलन का उपयोग करते हैं। हम छोटे से एरिया को निकालते हैं और जितनी भी दूरी के लिए निकालना है, जितने भी एरिया, वॉल्यूम या जो भी, अम, हमको क्वांटिटी दी गई है जिसके लिए भी हमको ज्ञात करना है, तो उसका हम समाकलन कर देते हैं ताकि कोई मिस्टेक ना हो। तो यहाँ पर भी हम, अ, लिमिट लगा देंगे अनंत से लेकर आर तक G M upon X square D x. अब यहाँ देखेंगे जी एक नियतांक राशि है, द्रव्यमान इस पिंड का वो भी नियतांक है, तो समाकलन के बाहर हो जाएगा, समाकलन के अंदर बचेगा one upon x square d x. तो समाकलन इसी वन अपॉन एक्स स्क्वायर का होगा। और यहाँ पर हम समाकलन के नियम को लगाते हुए इस समाकलन को हल करेंगे। इस वन अपॉन एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं समाकलन x to the power minus two, क्योंकि हमारे पास समाकलन x to the power n का सूत्र है, तो जो सूत्र हमारे पास ज्ञात है उसके आधार पर ही हम समाकलन करेंगे। तो ये होता है x power n plus one upon n plus one. तो इसी प्रकार x power minus two का समाकलन होगा x power minus two plus one upon minus two plus one, और इसको हल करेंगे तो हमें मिलेगा x power minus one upon minus one. अब माइनस चिन्ह हम हमेशा डिनोमिनेटर में नहीं लिखते हैं, तो हम इसको ऊपर लिख देंगे न्यूमरेटर में, और x power minus one को हम लिख सकते हैं वन अपॉन एक्स। तो x power minus two का समाकलन होगा माइनस वन अपॉन एक्स, और ये समाकलन हमने ऑलरेडी कर दिया था, और इस मान को सीधे हम इस सूत्र में लिख देते हैं ताकि कोई भी कैलकुलेशन में गड़बड़ी ना हो। तो हम लिख सकते हैं w बराबर जी एम ब्रैकेट के अंदर माइनस वन अपॉन एक्स, अब ये लिमिट जो लगी थी उसे लिखेंगे। पहले हम लोअर लिमिट लिखेंगे अनंत और उसके बाद अपर लिमिट लिखेंगे आर। अब ये माइनस साइन को हम ब्रैकेट से बाहर निकाल देते हैं तो फॉर्मूला बन जाएगा W बराबर माइनस जी एम ब्रैकेट के अंदर वन अपॉन एक्स, लिमिट लगाएंगे इन्फिनिटी टू आर। अब हम सीमा को हल करेंगे। जब सीमा को हल करते हैं तो पहले अपर लिमिट लिखते हैं, उसके बाद माइनस करके लोअर लिमिट लिखते हैं। बच्चों ये सब समाकलन के नियम के अंतर्गत आता है। जो बच्चे मैथ्स लिए होंगे वो तो समाकलन में पूरा ये सारा चीज़ पढ़ेंगे, जो बायोलॉजी लिए हैं उनको भी समाकलन के नियम जानने हैं। वैसे भी हमने अपने इलेवेंथ के सिलेबस में शुरुआत के पाठ में समाकलन और अवकलन के बारे में चर्चा की है और उससे हमने जाना है कि समाकलन और अवकलन को किस प्रकार हल करते हैं। तो बच्चों हम जब भी, भी आगे कोई बड़े-बड़े डेरिवेशंस करते हैं, आगे भी आप देखेंगे तो ये समाकलन और अवकलन हमेशा यूज़ होते हैं। तो हम डीप में भी यदि समाकलन और अवकलन को नहीं जाने तो कुछ खास फॉर्मूले जो हमेशा फिजिक्स में इस्तेमाल होते हैं उसको हमको याद रखना ही है, उस पर हम चर्चा करेंगे ही। तो यहाँ पर भी ये फॉर्मूला हमेशा इस्तेमाल होता है तो इसे हम ध्यान में रखेंगे। तो पहले अपर लिमिट लिखते हैं, माइनस करके लोअर लिमिट। तो एक्स स्था-, एक्स के स्थान पर पहले आप आर लिखोगे, फिर एक्स के स्थान पर आप इन्फिनिटी लिखेंगे। तो ये हो जाएगा minus G M one upon R minus one upon infinity, और एक बटे अनंत होता है ज़ीरो, तो ये हो जाएगा minus G M upon R. और ये सूत्र है गुरुत्वीय विभव का। और इस सूत्र में हम देखें तो गुरुत्वीय विभव का मान ऋणात्मक आ रहा है। वैसे ही मैंने पहले भी चर्चा की थी कि गुरुत्वीय विभव का मान हमेशा ऋणात्मक होता है, क्योंकि ये गुरुत्वीय बल के द्वारा किया गया कार्य होता है। और इस सूत्र में हम देखें तो ये कैपिटल एम यहाँ पर इस पिंड का द्रव्यमान है, और हम इसी आधार पर ही तो सूत्र ज्ञात करना चाह रहे थे। इस पिंड के, आ, जो राशियां हैं उसके आधार पर हम विभव का मान कैलकुलेट करना चाह रहे थे। तो गुरुत्वीय विभव का हम एक और फॉर्मूला देख सकते हैं, V is equal to minus G M upon R. और इसी सूत्र से हम पृथ्वी के लिए भी गुरुत्वीय विभव के मान को कैलकुलेट कर सकते हैं। पृथ्वी की सतह पर यदि हम देखें तो आर बराबर आर होगा, यानी कि पृथ्वी की त्रिज्या। तो पृथ्वी की सतह पर विद्युत विभव का मान होगा V equal to minus G M upon R, और ये मान ऋणात्मक है। अब हम अगली स्थिति देखते हैं जब आर बराबर अनंत होगा, मतलब हम पृथ्वी की सतह से बहुत दूर पर जा रहे हैं। उस कंडीशन में V बराबर होगा minus G M upon infinity. और किसी भी चीज़ को जब हम अनंत से भाग देते हैं तो वो शून्य हो जाता है। तो इस कंडीशन में विभव का मान शून्य हो जाएगा। अब ये बताइए कि किस स्थिति में गुरुत्वीय विभव का मान अधिकतम है। हमने यह दोनों स्थिति को डिस्कस किया। तो जिस स्थिति में विभव का मान शून्य है वो विभव की अधिकतम स्थिति है।
जनरली यहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाते हैं, जीरो लिखा है तो ये अधिकतम स्थिति कैसे होगी, ये गुरुत्वीय विभव का अधिकतम मान क्यों होगा? क्योंकि गुरुत्वीय विभव का जो मान है वो सदैव ऋणात्मक होता है और जीरो ऋणात्मक से अधिक है। इसका मतलब जो जीरो मान मिल रहा है वो गुरुत्वीय विभव की अधिकतम मान है। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब कोई पिंड अनंत में हो तो उसका गुरुत्वीय विभव अधिक होता है, लेकिन जब वो किसी भी पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र में आता है, यानी कि पृथ्वी की बात यहाँ कर रहे हैं और पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र में आता है, तो धीरे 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 उसका मान ऋणात्मक होने लगता है, यानी कि उसका मान कम होने लगता है।